अध्याय 6 त्रिकोणमितीय अनुपात trigonometric ratios. हम सबसे पहले ट्रिग्नोमेट्री के उन तथ्यों को जानते हैं जो हम अपनी पिछली क्लास में पढ़ चुके हैं। देखो, हम जानते हैं कि ट्रिग्नोमेट्री ट्राई, गॉन और मेट्रन इन तीन शब्दों से मिलकर बनी है। ट्राई का मतलब होता है तीन, गॉन से अभिप्राय है भुजा और मेट्रन मापन को बतलाता है। अर्थात त्रिकोणमिति में हम त्रिभुज की तीन भुजाओं का अध्ययन करते हैं, उसके त्रिभुज के तीन कोणों का अध्ययन करते हैं। हम ये भी पढ़ चुके हैं कि यदि एक समकोणीय त्रिभुज है जिसका ये कोण समकोण है, मान लेते हैं कि ABC में B कोण समकोण है और कोण C यदि थीटा है तो साइन थीटा बराबर AB upon AC होता है, कॉस थीटा बराबर BC upon AC, tan theta बराबर AB upon BC। अर्थात यदि हम AB जो कि थीटा कोण के लिए लंब है उसको परपेंडिकुलर P से दर्शाएं, BC आधार है जिसे हम बेस अर्थात B से दर्शाएं और AC जो कि त्रिभुज का कर्ण है उसे हम H अर्थात हाइपोटेन्यूज से दर्शाएं, H से दर्शाएं, तो साइन थीटा बराबर P बटे H, cos theta बराबर B upon H और tan theta बराबर P upon B होता है। यह हम अपनी पिछली क्लास में देख चुके हैं। हम ये भी पढ़ चुके हैं कि साइन थीटा का रेसिप्रोकल व्युत्क्रम कोसेक थीटा होता है, अर्थात साइन थीटा बराबर 1 बटा कोसेक थीटा होता है। कोसेक थीटा का व्युत्क्रम साइन थीटा होता है, साइन थीटा का व्युत्क्रम कोसेक थीटा होता है। इसी प्रकार कॉस थीटा का जो रेसिप्रोकल है वो सेक थीटा होता है, अर्थात कॉस थीटा बराबर 1 बटा सेक थीटा होता है। और टेन थीटा का व्युत्क्रम कॉट थीटा होता है, अर्थात टेन थीटा बराबर 1 बटा कॉट थीटा होता है। ये हम अपनी पिछली क्लास में पढ़ चुके हैं। हम ये भी जानते हैं कि साइन थीटा का यदि हम होल स्क्वायर करें तो इससे अभिप्राय साइन स्क्वायर थीटा होता है। ये मान बराबर नहीं होगा साइन थीटा स्क्वायर के। ये मान और ये मान बराबर नहीं है, क्योंकि इसमें तो हम थीटा का पहले स्क्वायर कर रहे हैं और फिर उसका साइन ले रहे हैं, जबकि साइन थीटा का होल स्क्वायर से अभिप्राय ये होता है कि हमने साइन थीटा का मान निकाला और फिर उसका स्क्वायर किया। ये हम अपनी पिछली क्लास में पढ़ चुके हैं। यहां हम त्रिकोणमितीय अनुपातों के जो विभिन्न कोणों पर उनके क्या मान हैं उनको पढ़ने वाले हैं। हम जिन विशिष्ट कोणों के मान यहां ज्ञात करेंगे वो कोण है 0 degree, 30 degree, 45 degree, 60 degree और 90 डिग्री। हम त्रिकोणमितीय अनुपातों के इन कोणों के मानों को यहां ज्ञात करना सीख रहे हैं। इसके लिए हम एक सरल विधि का प्रयोग करते हैं। हम मान लेते हैं कि एक सरल रेखा इकाई लंबाई की है, यहां उसकी लंबाई 0 है और यहां उसकी लंबाई 1 इकाई है। तो यहां वो आधी होगी, यहां वो 1/4 होगी और यहां वो 3/4 होगी। अब हम यहां 0 पर तो लिख देते हैं 0 डिग्री, यहां पर लिख देते हैं 30 डिग्री, यहां पर लिख देते हैं 45 डिग्री, यहां पर लिख देते हैं 60 डिग्री और यहां पर 90 डिग्री। और जो मान हमने ये लिखे हैं इनका अंडर रूट ले लेते हैं। तो हमने इसका 0 का अंडर रूट ले लिया, 1/4 का अंडर रूट ले लिया, 1/2 का अंडर रूट ले लिया, 3/4 का अंडर रूट ले लिया और 1 का अंडर रूट ले लिया। जो ये मान हमने प्राप्त किए हैं ये साइन के मान होते हैं। साइन के मान क्या होंगे? साइन थीटा मान लें, जहां थीटा इन कोणों को दर्शा रहा है तो 0 का वर्गमूल होता है 0, 1/4 का अंडर रूट होगा 1/2, 1/2 का अंडर रूट होगा 1/√2, 3/4 का अंडर रूट होगा अंडर रूट 3/2 और 1 का अंडर रूट होगा 1। अर्थात साइन 0 डिग्री का मान 0 है, ये थीटा है, तो साइन 0 डिग्री का मान 0, साइन 30 डिग्री का मान 1/2, साइन 45 डिग्री का मान 1/√2, साइन 60 डिग्री का मान √3/2 अंडर रूट 3/2 और साइन 90 डिग्री का मान 1 होगा। अब हम कॉस के मान निकालते हैं, तो यहां हम लिख लेते हैं कॉस थीटा। जो ये मान हमने प्राप्त किए हैं, अब हम इनको रिवर्स ऑर्डर में लिखना शुरू कर देते हैं। एक सबसे पहले यहां है, तो हमने सबसे पहले यहां पर तो लिख दिया 1, √3/2 उल्टे क्रम में आ रहे हैं, रिवर्स ऑर्डर में आ रहे हैं, तो फिर आएगा √3/2, उसको हमने यहां लिख लिया। फिर आया 1/√2, इसको हमने यहां लिख लिया। फिर आया 1/2, इसको हमने यहां लिख लिया, और फिर आया 0, तो उसको हमने यहां लिख लिया। ये हमें कॉस के मान प्राप्त हो गए, अर्थात कॉस 0 डिग्री 1 होता है, कॉस 30 डिग्री अंडर रूट 3/2 होता है, कॉस 45 डिग्री 1/√2 होता है, कॉस 60 डिग्री 1/2 और कॉस 90 डिग्री 0। अब हम tan theta के मान निकालते हैं। हम जानते हैं कि sine theta upon cos theta tan theta होता है, यह हम अपनी पिछली क्लास में पढ़ चुके हैं। तो यदि हम साइन 0 डिग्री में कॉस 0 डिग्री का भाग लगा देंगे तो हमें tan 0 degree मिल जाएगा। तो 0 डिग्री के लिए साइन 0 का मान तो है 0 और कॉस 0 का मान है 1, अर्थात 0/1 मान आ गया 0। अब 30 डिग्री पे देखते हैं, तो tan 30 degree के लिए हम 1/2 में भाग लगाएंगे √3/2 का, तो मान कितना आ जाएगा, ये 2 से 2 तो कैंसिल हो जाएगा, 1/√3। हमने क्या किया, 1/2 में हमने भाग लगाया अंडर रूट 3/2 का, तो 2 से 2 तो कैंसिल हो गया, मान कितना रह गया 1/√3। ये हमारा tan 30 degree का मान है। 45 डिग्री पे देखें तो यहां हम 1/√2 में भाग लगाएंगे 1/√2 का, मान कितना आ जाएगा 1। यहां देखें √3/2 में भाग लगा 1/2 का, क्या होगा, √3/2 में हमने भाग लगाया 1/2 का, 2 से 2 कट गया, कैंसिल हो गया, मान क्या रह गया √3। तो ये मान होगा √3, 1/0 1/0, किसी भी वास्तविक संख्या में हम 0 का भाग नहीं लगा सकते। 1/0 अपरिभाषित है, इसको हम लिख देते हैं अपरिभाषित, not defined. 1/0 यहां हमने लिख दिया अपरिभाषित। तो इस प्रकार हमने tan के मान प्राप्त कर लिए। tan 0 degree बराबर 0, tan 30 degree बराबर 1/√3, tan 45 degree बराबर 1, tan 60 degree बराबर √3 और tan 90 degree अपरिभाषित होता है। अब देखो, हमें साइन के मान पता चल गए तो हम कोसेक के मान निकाल सकते हैं। अब हम कोसेक के मान निकालते हैं, तो यहां से तो हम मिटाते हैं। हम कोसेक और साइन में संबंध जानते हैं कि कोसेक थीटा बराबर होता है 1/साइन थीटा, या हम कह सकते हैं कि साइन थीटा बराबर होता है 1/कोसेक थीटा। तो यहां क्या मान होगा, 1/0, हम कोसेक के मान निकाल रहे हैं कोसेक थीटा के, तो ये मान कितना हो जाएगा 1/0, पुनः अपरिभाषित। कोसेक 30 डिग्री का मान है 1/1/2, एक में हमने भाग लगाना होगा साइन 30 डिग्री का। साइन 30 डिग्री है 1/2, तो 1/1/2, अर्थात ये 2 जो है ये ऊपर चला जाएगा, अंश बन जाएगा, मान कितना आ जाएगा 2। कोसेक 30 डिग्री का मान होगा 2। 45 डिग्री पे देखें तो 1/1/√2, √2 ऊपर चला जाएगा, अंश बन जाएगा, मान कितना आ जाएगा √2। 60 डिग्री के लिए देखें, 60 डिग्री में क्या होगा 1/√3/2, 2 ऊपर चला गया, अर्थात ये मान हो गया 2/√3। नेक्स्ट देखें 90 डिग्री के लिए 1/1, मान आ गया 1, मान आ गया 1। तो इस प्रकार हमने कोसेक थीटा के मान प्राप्त कर लिए। कोसेक 0 डिग्री अपरिभाषित है, कोसेक 30 डिग्री 2 के बराबर है, कोसेक 45 डिग्री √2, कोसेक 60 डिग्री 2/√3 और कोसेक 90 डिग्री मान आता है 1। यहां हमें एक बात देखने वाली है, वो ये कि ये सभी मान जो कोसेक के हमने प्राप्त किए हैं ये सदैव या तो एक है, एक तो उसका सबसे कम मान है, अदरवाइज वो मान बढ़ते हुए हैं। कोसेक थीटा के जो मान है वो एक तो 90 डिग्री पर है, बराबर है, और अन्यथा ये मान एक से बढ़ते हुए हैं।
अब हम सेक और कॉट के मानों को देखते हैं। यहां देखिए कॉस थीटा के मान हम ज्ञात कर चुके हैं। कॉस 0 डिग्री है 1, 30 डिग्री का मान है √3/2, 45 डिग्री का मान है 1/√2, 60 डिग्री है 1/2 और 90 डिग्री का मान है 0। सेक थीटा और कॉस थीटा में क्या संबंध है? कॉस थीटा बराबर 1 बटा सेक थीटा, या हम ये भी कह सकते हैं कि सेक थीटा बराबर 1 बटा कॉस थीटा। तो ये मान कितना हो गया? 1/1, मान आ गया 1। 1 बटा √3/2 मान कितना हो गया? 2 बटा √3। 1 बटा 1 बटा √2 मान आ गया √2। 60 डिग्री के लिए देखें 1 बटा 1/2 अर्थात 2, और ये मान कितना हो गया? 1/0, जो कि अपरिभाषित होता है। इसको हम अनंत भी लिखते हैं, इनफाइनाइट भी लिखते हैं। अपरिभाषित अनंत को दर्शाता है। टेन थीटा के मान हम देख चुके हैं। टेन थीटा 0 डिग्री के लिए है टेन 1, 30 डिग्री के लिए है 1 बटा √3, 45 डिग्री के लिए है 1, 60 डिग्री होता है √3 और 90 डिग्री होता है अपरिभाषित अर्थात अनंत। इसलिए कॉट थीटा के मान क्या होंगे? कॉट थीटा क्या होता है? हम जानते हैं कि कॉट थीटा बराबर 1 बटा टेन थीटा, और क्योंकि टेन थीटा है sine theta upon cos theta, इसलिए ये मान हो गया कॉस थीटा बटे साइन थीटा के। अब 0 डिग्री पे देखें तो कॉस 0 का मान कितना है? कॉस 0 का मान है 1 और साइन 0 का मान है 0, तो ये मान हो गया 1/0 अर्थात अपरिभाषित अनंत। 30 डिग्री के लिए देखें 1 बटा टेन 30 डिग्री, टेन 30 डिग्री है 1 बटा √3, ये मान कितना आ गया? √3। 45 डिग्री के लिए देखें 1/1 अर्थात मान आ गया 1। 60 डिग्री के लिए देखें 1 बटा √3, क्योंकि टेन 60 डिग्री का मान √3 होता है। 90 डिग्री के लिए देखें तो कॉस 90 डिग्री हम जानते हैं कि कॉस 90 डिग्री होता है 0 और साइन 90 डिग्री का मान होता है 1, 0 बटा 1 अर्थात 0। हमने ये प्राप्त किए कॉट थीटा के मान। हमें साइन थीटा, कॉस थीटा और टेन थीटा इन मानों को तो याद रखना है। हम सेक थीटा, कोसेक थीटा और कॉट थीटा इनके मानों को हम उन मानों से निकाल सकते हैं। तो अब हम इस चैप्टर के प्रश्नों को देखते हैं जिनमें हमें इन मानों का उपयोग करना है।